आपका News World India में आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। आप देख रहे हैं हमारा खास show good morning India. Good morning India में खबरों का रुख कर लेते हैं। अफगानिस्तान के मुद्दे पर बुधवार की रात प्रधानमंत्री आवास पर करीब 3 घंटे लंबी बैठक चली और इस दौरान बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र modi के अलावा गृह मंत्री अमित शाह, विदेश मंत्री एस जयशंकर और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल शामिल हुए। बता दें, पीएम modi के साथ इस बैठक में अफगानिस्तान के हालात पर विस्तार से चर्चा हुई। साथ ही अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अफगानिस्तान में तालिबान सरकार बनने और भारतीयों को निकालने के कूटनीतिक प्रयासों पर भी विस्तार से चर्चा की गई। साथ ही आतंकियों के नए संगठन और उनसे भारत के बढ़ते खतरे के मद्देनजर भी बैठक महत्वपूर्ण मानी जा रही है। लेकिन सरकार की प्राथमिकता फिलहाल अफगानिस्तान में फंसे भारतीय और अफगानिस्तान में नई सरकार का स्वरूप है। ऐसे में भारत ने फिलहाल दुनिया के अन्य देशों की तरह वेट एंड वॉच की नीति अपनाई हुई है। अफगानिस्तान पर भारत ने अभी तक अपना रुख साफ नहीं किया है। हालांकि इससे पहले अफगानिस्तान पर बुलाई गई सर्वदलीय बैठक के दौरान विदेश मंत्री एस जयशंकर ने ये कहा था कि सरकार का ध्यान भी वहां पर फंसे हुए नागरिकों की वापसी पर ही है। लेकिन मंगलवार को तालिबान नेता और सरकार के बीच पहली औपचारिक मुलाकात के बाद विपक्ष की तरफ से रुख साफ करने की मांग की जा रही है। तो ऐसे में ये बैठक हुई जिसमें तालिबान को लेकर और अफगानिस्तान के हालात को लेकर चर्चा हुई। साथ ही सरकार की पहली प्राथमिकता वहां पर फंसे भारतीयों को निकालना है और अभी भारत सरकार ने और देशों की तरह वेट एंड वॉच की रणनीति अपनाई हुई है। आज से नागपुर में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का बड़ा मंथन शुरू होने जा रहा है। जी हां, अखिल भारतीय समन्वय बैठक नागपुर में बीजेपी सहित सभी संगठनों के प्रमुख संगठन मंत्री शामिल होंगे और ऐसे में आरएसएस से जुड़े सभी संगठनों के सेक्रेटरी भी इस बैठक में शामिल होने वाले हैं। वहीं विश्व हिंदू परिषद और कुछ अन्य आनुषंगिक संगठनों में शीर्ष नेतृत्व भी शिरकत करेंगे। और ऐसे में खास बात यह है कि सम्मेलन में modi सरकार, बीजेपी सहित सभी संगठनों के कामकाज की समीक्षा की जाएगी। साथ ही सरकार के साथ आरएसएस की ऑल इंडिया कोऑर्डिनेशन बैठक भी होगी। वहीं बता दें, uttar pradesh सहित 5 राज्यों में आने वाले विधानसभा चुनावों पर भी रणनीति बनाई जाएगी। ऐसे में आरएसएस के अखिल भारतीय प्रचार प्रमुख और मीडिया प्रचार शाखा प्रमुख सुनील अंबेकर ने बताया कि संघ और उसके आनुषंगिक संगठनों की ये समन्वय बैठक वर्तमान कोरोना वायरस महामारी के चलते छोटी और अनौपचारिक बैठक होगी। उन्होंने कहा कि हर साल सितंबर में एक विशाल बैठक होती है, लेकिन कोरोना वायरस महामारी के चलते पिछले साल भी छोटी बैठक हुई थी और इस साल भी नागपुर में ये छोटी बैठक ही होगी।
ऐसे में अंबेकर ने बताया कि आरएसएस के अखिल भारतीय पदाधिकारी, विहिप अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद और साथ ही बता दें कि विद्या भारती समेत कई अनुषांगिक संगठनों में के राष्ट्रीय स्तर के संगठन मंत्री भी इस बैठक में भाग लेंगे। उन्होंने ये भी बताया कि कोरोना वायरस की स्थिति में सुधार आने पर 2022 की शुरुआत में पूर्ण समन्वय बैठक दोबारा से की जाएगी। पूर्व केंद्रीय मंत्री और सुल्तानपुर से सांसद मेनका गांधी 3 दिवसीय दौरे पर सुल्तानपुर पहुंचने वाली हैं। बता दें आज से उनका ये दौरा शुरू होगा और मेनका गांधी आज शाम 4 बजे असरोगा टोल प्लाजा पहुंचने पर पार्टी कार्यकर्ताओं द्वारा उनका स्वागत भी किया जाएगा। ऐसे में बता दें कि शहर के वो कई वार्ड नारायणपुर में बलराम दुबे के यहाँ भी आयोजित रामचरित मानस पाठ और बहरी भोज में 4:30 बजे शामिल होंगी। साथ ही तत्पश्चात शास्त्री नगर स्थित संदीप सिंह के आवास पर कार्यकर्ताओं से भेंट भी वो करेंगी और मुलाकात करेंगी। वहीं रात्रि विश्राम भी वो करेंगी। साथ ही सांसद श्रीमती गांधी 3 और 4 अगस्त को सुबह 7 बजे से 9 बजे तक शास्त्री नगर आवास पर जनता दर्शन कार्यक्रम में लोगों की समस्याओं को भी सुनेंगी। साथ ही सांसद मीडिया प्रभारी विजय सिंह रघुवंशी ने ये भी जानकारी दी है कि मेनका गांधी 3 अगस्त को ग्राम गोड़वा में 10 बजे और ग्राम कुमाही कुड़वार में 10:30 बजे पार्टी द्वारा आयोजित जनसंवाद कार्यक्रम में भी जनता से सीधा रूबरू होंगी। वहीं मेनका गांधी 11 बजे कुड़वार स्थित सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में प्रदेश सह संयोजक रामचंद्र मिश्र के साथ नवनिर्मित रैन बसेरा और अन्य कार्यों का लोकार्पण करेंगी। वहीं सांसद श्रीमती मेनका गांधी धनपतगंज ब्लॉक के ग्राम नौगम्बा तीर में भी 12 बजे और ग्राम एक लखी में 12:45 बजे, ग्राम सेवकरी में 1:15 पर कई विद्यालय भवन का लोकार्पण करेंगी। और ऐसे में 1:15 पर वो ग्राम मझुआ में सामुदायिक शौचालय और का लोकार्पण भी करेंगी और जनसंवाद भी करेंगी। ऐसे में बता दें ये तमाम कार्यक्रम जो हैं मेनका गांधी के वो तय किए गए हैं और ऐसे में वो 3 दिवसीय दौरे पर सुल्तानपुर पहुंच रही हैं। आज 4 बजे मेनका गांधी सुल्तानपुर पहुंचेंगी। ऐसे में 3 दिन तक वो सुल्तानपुर रहने वाली हैं। और साथ ही आपको ये भी बता दें कि कई दिनों तक उनका 3 दिन का ये दौरा है और तीनों ही दिन में उनके कई कार्यक्रम जो हैं वो तय किए गए हैं और इसके साथ ही वो जनता से भी सीधा संवाद करेंगी और कई कार्यक्रम ऐसे हैं जिनमें वो कई चीज़ों का लोकार्पण करेंगी। कई जगह पर वो जाके जनता से सीधी बातचीत भी करेंगी। और ऐसे में बता दें कि उनके तमाम ऐसे कार्यक्रम हैं जिनको आयोजित किया गया है, इसीलिए अब तैयारियां भी पूरी कर ली गई हैं। साथ ही साथ आपको ये भी बता दें कि मेनका गांधी और रंजीत कुमार, प्रदेश संयोजक रामचंद्र मिश्रा, पूर्व जिला महामंत्री शशिकांत पांडे, ये तमाम वो लोग हैं जो मेनका गांधी के इस दौरे के दौरान शामिल रहेंगे और तैयारियों को भी हम अंतिम रूप जो है वो दे दिया गया है।
इलाहाबाद हाईकोर्ट ने बुधवार को गाय की हालातों को देखते हुए केंद्र सरकार को सुझाव दिया है। जी हां, हाईकोर्ट ने केंद्र से कहा है कि वो ये गायों को राष्ट्रीय पशु घोषित करे। केंद्र साथ ही कोर्ट ने अपने सुझाव में ये भी कहा है कि केंद्र सरकार संसद में बिल लाकर गायों को राष्ट्रीय पशु का दर्जा दे। ऐसे में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने आगे टिप्पणी करते हुए कहा कि जब गायों का कल्याण होगा तभी देश का कल्याण होगा। कोर्ट ने कहा कि गाय भारतीय संस्कृति का अहम हिस्सा है। ऐसे में संसद जो भी कानून बनाए सरकार उस पर सख्ती से अमल भी कराए। कोर्ट ने अपनी टिप्पणी में आगे कहा कि गायों को सिर्फ धार्मिक नजरिए से नहीं देखना चाहिए, हर देशवासी का फर्ज है कि वो गायों का सम्मान करे, उनकी सुरक्षा करे। काउ स्लॉटर एक्ट के तहत गिरफ्तार जावेद नाम के शख्स की जमानत अर्जी पर सुनवाई करते हुए इलाहाबाद हाईकोर्ट ने ये सुझाव दिया है। इसके साथ ही इलाहाबाद हाईकोर्ट ने आरोपी जावेद की जमानत अर्जी खारिज कर दी है और साथ ही बता दें जस्टिस शेखर कुमार यादव की बेंच ने ये फैसला सुनाया है। तो बता दें केंद्र सरकार से दे राष्ट्रीय पशु का दर्जा गाय को, ये हाईकोर्ट की तरफ से कहा गया है। ऐसे में ग्राम भारतीय संस्कृति का अहम हिस्सा है गाय, ये तमाम बातें इलाहाबाद हाईकोर्ट की तरफ से की गई है। एक अर्जी पर सुनवाई करने के दौरान ये हाईकोर्ट ने फैसला लिया है। साथ ही केंद्र सरकार को सुझाव दिया है कि जो भी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कानून बनाया गया है उसके तहत जो भी चीज़ें आती हैं, जो भी बातें कही जाती हैं, उनका केंद्र सरकार पालन करे और हर किसी को पालन भी कराए। वहीं बता दें हाईकोर्ट की तरफ से ये भी कहा गया है कि लोगों को जो है गायों की सुरक्षा करनी चाहिए और ऐसे में उन्हें सम्मान के साथ जो है उनके साथ कभी भी कोई भी तरह की घटना ना हो, इसका भी ध्यान रखना चाहिए। दिल्ली एनसीआर में बारिश का सिलसिला एक बार फिर से शुरू हो गया है। राष्ट्रीय राजधानी में आज लगातार बारिश का तीसरा दिन है। कल बरसात ने 19 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया। कई सालों बाद एक दिन में सबसे ज्यादा बारिश का रिकॉर्ड बना है। ये दो तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, एक दिल्ली की है, गाजियाबाद की है, जहां पर आज सुबह से ही दिल्ली एनसीआर के आसपास झमाझम बारिश हो रही है और गाजियाबाद में भी बारिश का पूरा असर देखा जा रहा है। वहीं बता दें बारिश की वजह से सुबह से ही दिल्ली और आसपास के इलाकों में पानी जमा हो गया था और राजधानी दिन भर कल जाम से जूझती रही। ऐसे में आज फिर बारिश हो रही है। दिल्ली एनसीआर के जिला गाजियाबाद में भी बता दें लगातार बारिश से आम जनजीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त हो गया है। नगर निगम विभाग की बात की जाए तो नगर निगम पूरी तरीके से जिला गाजियाबाद में फेल नजर आ रहा है और इस मामले को लेकर जाहिर तौर पर उच्च अधिकारियों को संज्ञान लेने की सख्त जरूरत भी है। वहीं बता दें, दिल्ली में 2 दिनों से रुक रुक कर हो रही बारिश ने कल 19 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया था। ऐसे में 24 घंटे में 112 मिलीमीटर बारिश दर्ज हुई थी और ये 19 साल में एक दिन में सबसे ज्यादा हुई बारिश है। ऐसे में इससे पहले बता दें, साल 2002 में 126 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई थी और ऐसे में 1961 से 2021 तक 61 साल में ये पांचवी बार है जब सितंबर में 21 घंटे में इतनी बारिश हुई है। यानी कि देखिए बारिश से क्या हालात हैं, ये दो तस्वीरें देखकर ही आप अंदाजा लगा सकते हैं दिल्ली में भी किस तरह से कल पानी सड़कों पर भरा, कई अंडरपास ऐसे थे जो पूरी तरह से डूब चुके थे और पूरी दिल्ली कल जाम से जूझती हुई नजर आई। दूसरी तस्वीर गाजियाबाद की है जहां पर बारिश से बुरा हाल है। ऐसे में गाजियाबाद में नगर निगम जो है वो पूरी तरह से फेल होता नजर आ रहा है, क्योंकि लगातार जिस तरह से बारिश बढ़ रही है, ऐसे में कल गाजियाबाद में जो है लोगों को तमाम परेशानियां हुई। ऐसे में बता दें कि बुधवार सुबह भी कल 8:30 बजे से तक भी 112 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई थी, जबकि शाम 5:30 बजे तक 76 मिलीमीटर बारिश हुई थी और इस तरह से 33 घंटे में 188 मिलीमीटर बारिश हुई थी। और सबसे ज्यादा बारिश दिल्ली में लोधी रोड केंद्र में सुबह 8:30 बजे तक हुई थी, जो 120 मिलीमीटर थी और शाम 5:30 बजे तक 75 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई थी। यानी कि बारिश का जो रिकॉर्ड है 19 साल का रिकॉर्ड बारिश ने तोड़ दिया है और ऐसे में बारिश से जो है लोगों को तमाम परेशानियां हो रही हैं, तमाम दिक्कतें हो रही हैं, जिसकी वजह से बारिश से अब लोग जो हैं वो जाम जैसी समस्याओं और बाकी समस्याओं से जूझते हुए नजर आ रहे हैं। और इसी को लेकर बता दें, दिल्ली में कल भी मौसम विभाग की तरफ से ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया था और साथ ही बता दें तापमान में भी अब गिरावट दर्ज की जा रही है। 7 सितंबर तक बताया जा रहा है कि तापमान 36 डिग्री तक चढ़ जाएगा, यानी कि बारिश कम होगी तो एक बार फिर से तापमान बढ़ता हुआ नजर आ सकता है। भारत की प्राची यादव कोने स्प्रिंट में शानदार शुरुआत करते हुए सेमीफाइनल में पहुंच गई हैं, जबकि बैडमिंटन में सुहास एलवाई ने अपना दबदबा कायम रखते हुए जर्मनी के खिलाड़ी को सीधे सेंटों में 2-0 से मात दी है। वहीं बैडमिंटन की महिला युगल स्पर्धा में पलक कोहली और पारुल परमार की जोड़ी को हार का सामना करना पड़ा। बता दें, टोक्यो ओलंपिक का 9वां दिन भारतीय दृष्टिकोण से बेहद ही खास रहा है। भारत के कई एथलीट अलग अलग स्पर्धाओं में अपनी चुनौतियां पेश करने वाले हैं और इन सभी एथलीटों से पदक जीतने की उम्मीद भी रहेगी। 9वें दिन भारतीय खिलाड़ी निशानेबाजी, बैडमिंटन, कैनो स्प्रिंट, ताइक्वांडो और शॉट पुट स्पर्धाओं में अपना दमखम दिखाएंगे। बता दें, बीता 8वां दिन भारत के लिए खास नहीं रहा। इस दिन ज्यादातर भारतीय एथलीटों ने निराश ही किया और कोई भी खिलाड़ी पदक नहीं जीत सका था।
ऐसे में महिलाओं की मिश्रित बैडमिंटन स्पर्धा में भारत के हाथ निराशा लगी। वहीं भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी पलक कोहली और पारुल परमार को विश्व की दूसरी वरीयता प्राप्त चीन की जोड़ी हुई हुई और चंग ने सीधे सेंटों में हरा दिया था। चीन के खिलाड़ियों ने ये मुकाबला 2-0 से अपने नाम कर लिया था। अब भारतीय जोड़ी अपना अगला ग्रुप मैच 3 सितंबर को खेलने वाली है, यानी कि कल। लालकुआं में आने वाले 4 सितंबर को प्रस्तावित कांग्रेस की परिवर्तन यात्रा को लेकर नगर कांग्रेस कार्यालय में एक बैठक आयोजित की गई। ये बैठक वरिष्ठ कांग्रेस नेता हरेंद्र बोरा की अगुवाई में आयोजित की गई, जिसमें कार्यक्रम की सफलता की रूपरेखा तैयार की गई। वहीं बैठक में मौजूद वरिष्ठ कांग्रेस नेता हरेंद्र बोरा ने सूबे की बीजेपी सरकार पर जमकर हमला बोला। वहीं नगर कांग्रेस कार्यालय में हरेंद्र बोरा ने सूबे की बीजेपी सरकार को घेरते हुए कहा कि बीजेपी सरकार ने प्रदेशवासियों को केवल झूठे वादे कर उन्हें छलने का काम किया है। साथ ही बता दें, हमें परिवर्तन यात्रा के जरिए प्रदेश सरकार की नाकामियां जनता के बीच रखनी है और ऐसे में 3 सितंबर यानी कि कल खटीमा से परिवर्तन यात्रा की शुरुआत होगी, जो 4 सितंबर को लालकुआं पहुंचेगी। ऐसे में परिवर्तन यात्रा का भव्य तरीके से स्वागत भी किया जाएगा, जिसमें प्रदेश कांग्रेस नेतृत्व के बड़े नेता भी मौजूद होंगे।
Uttarakhand प्रदेश कांग्रेस कमेटी द्वारा कुछ विधानसभाओं में प्रथम चरण में 3 तारीख से 6 तारीख तक के खटीमा से जो शहीदों का स्थल है हमारे, जिन्होंने जो है Uttarakhand प्रदेश बनाने में जब वहाँ पर जिन्होंने बलि दी है, उनके बलिदान को जो है नमन करते हुए कांग्रेस पार्टी 3 तारीख को खटीमा से सितारगंज होते हुए यह यात्रा निकालने जा रही है। और 4 तारीख को ये यात्रा जो है लालकुआं विधानसभा में पहुंचेगी, जो कि एक भव्य रैली के रूप में, रैली नहीं रैली के रूप में यहाँ पर जो है आप लोगों को दिखेगा। कांग्रेस पार्टी का मुख्य उद्देश्य यह है कि पिछले 4.5 वर्ष से भारतीय जनता पार्टी की सरकार यहाँ पर काबिज है। पिछले चुनाव में जब 2017 में चुनाव हुए थे तो यहाँ पर लोगों को उकसाया गया, उनको भड़काया गया, कहीं धर्म की बात कही गई, कहीं पर कुछ बात कही गई। और लोगों से 2017 के चुनाव में ये कहा गया कि केंद्र में जो है भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, तो यहाँ पर भी जो है अगर भारतीय जनता पार्टी की सरकार प्रदेश में आएगी तो इस क्षेत्र का विकास होगा, लोगों की समस्याएं दूर होंगी।
2 दिवसीय दौरे पर खटीमा पहुंचे सीएम पुष्कर सिंह धामी ने बताया कि नानकमत्ता में जल्द ही हेलीपैड की सेवा शुरू होगी और इसके लिए काम भी शुरू कर दिया गया है। साथ ही जल्द ही दिल्ली, अमृतसर, लखनऊ से हेलीपैड सेवा यहां के लिए शुरू हो सकेगी। ये सेवा दूर दराज से आने वाले यात्रियों के लिए शुरू की जा रही है। वहीं प्रसिद्ध तीर्थ स्थल नानक मत्ता साहिब के लिए ये विशेष सेवा है और इस पर सरकार और प्रशासन ने अपना काम भी शुरू कर दिया है। तो बता दें, 2 दिवसीय दौरे पर मुख्यमंत्री पहुंचे थे, ऐसे में उन्होंने ये ऐलान किया है। साथ ही बता दें कि 2 दिवसीय वो दौरे पर खटीमा पहुंचे थे और उसके तहत उन्होंने नानक मत्ता साहिब के लिए हेलीपैड सेवा शुरू करने का ऐलान किया गया है। उनकी तरफ से कहा गया है कि दिल्ली, अमृतसर और लखनऊ से हेलीपैड सेवा यहां के लिए शुरू हो सकेगी और ये सेवा दूर दराज से आने वाले यात्रियों के लिए शुरू की जा रही है। वहीं बता दें, प्रसिद्ध तीर्थ स्थल नानक मत्ता साहिब के लिए ये विशेष सेवा होगी और इस पर सरकार और प्रशासन ने भी अपना काम शुरू कर दिया है।
अभी हमारे डॉक्टर प्रेम सिंह राणा जी ने बताया, हमारी डीएम साहिबा उसमें कुछ कर रही होंगी, वाटर स्पोर्ट्स का वो काम चालू होना है, जल्दी हम उस पर काम चालू करेंगे। आने वाले समय में हम यहाँ से उड़ान योजना में जो दिल्ली से, लखनऊ से, चंडीगढ़ से, अमृतसर से बहुत सारे देश के लोग जो नानकमता साहिब आना चाहते हैं, उनके लिए हम सीधे यहाँ पर हेली सेवा प्रारंभ करेंगे आने वाले टाइम में।
चमोली के घाट विकास खंड से सिद्धपीठ कुरुंज मंदिर से मां नंदा देवी की डोलियों की कैलाश के लिए विदाई के साथ हर साल आयोजित होने वाली नंदा देवी लोक जात की शुरुआत हो गई है। कई पड़ावों को पार करने के बाद मां नंदा देव डोलियां 13 सितंबर तक नंदा सप्तमी के दिन बैदनी कुंड और बालापाटा बुगलियाल पहुंचेगी, जहां पर मां नंदा की पूजा अर्चना के बाद नंदा देवी लोकजात का समापन होगा। बता दें कि 12 सालों में कुरुंज मंदिर से ही नंदा देवी राजजात का आयोजन किया जाता है और हर साल नंदा देवी लोकजात का आयोजन होता है। तो ऐसे में ये देखिए, नंदा देवी की जो डोली है ये निकाली जा रही है और 13 सितंबर को ये पहुंचेगी, जहां पर समापन होगा। ऐसे में हर साल जो है ये आयोजित की जाती है और कई सालों में कुरुंड मंदिर से ये नंदा देवी राजजात का जो आयोजन है वो किया जाता है और हर साल नंदा देवी लोकजात का आयोजन जो है वो किया जाता है। तस्वीर आप देख सकते हैं। तो बता दें, नंदा देवी लोकजात का ये आयोजन शुरू हो गया है। हर साल ये नंदा देवी लोकजात का आयोजन जो है वो किया जाता है। ऐसे में लोग कितने उत्साहित थे, लोग कितने खुश थे, ये देख सकते हैं आप। कितनी भारी संख्या में लोग वहां पर मौजूद थे दर्शन करने के लिए। तो ऐसे में ये चमोली के घाट विकास खंड स्थित सिद्धपीठ कुरुंड मंदिर से मां नंदा देवी की डोलियों की कैलाश के लिए विदाई के साथ हर साल आयोजित होने वाली नंदा देवी लोकजात की शुरुआत हो चुकी है। तस्वीरें देख सकते हैं और कई पड़ावों को पार करने के बाद मां नंदा की देव डोलियां 13 सितंबर को नंदा सप्तमी के दिन बैतनी कुंड और बालापाटा बुगलियाल पहुंचेगी, जहां पर मां नंदा की पूजा अर्चना के बाद नंदा देवी लोकजात का समापन होगा। वहीं बता दें आपको 12 सालों में कुरुंड मंदिर से ही नंदा देवी राजजात का आयोजन किया जाता है और हर साल नंदा देवी लोकजात का इसका आयोजन किया जाता है।
ये आज नंदा देवी लोक जात जो हर वर्ष होने वाली है सिद्धपीठ कुरुड़ मंदिर से और मतलब वैदिनी कुंड और बालपाटा के लिए दोनों यात्राएं दोनों डोलियों की संपन्न होगी 13 सितंबर को। और अपने अपने आज 4 बजे लगभग यहाँ से सारे माताएं बहनें हमारी बहुत दर्शनार्थी यहाँ पे पहुँचे थे। अपने कुल देवी को अपने विदाई के रूप में जिस प्रकार से ससुराल को लड़की विदाई की जाती है उस रूप में यहाँ से मतलब देवी को विदाई कराएंगे और देवियाँ दोनों डोलियाँ यहाँ से अपने अपने गंतव्य पड़ाव पर, एक डोली यहाँ नंदा देवी राजराजेश्वरी की चरबंग पहुँचेगी और दूसरी डोली नंदा देवी की यहाँ से जो है फरकी ग्राम सभा में पहुँचेगी। क्रम के अंदर जो ये कोरोना महामारी का है तो ये हम यहाँ पे एक हवन प्रक्रिया भी कल से हुई है कि जिसमें कि सारे देश की सुख समृद्धि के लिए एक हवन किया गया कि इस प्रकार की बीमारियाँ भविष्य में ना आए।
यूं तो Uttarakhand राज्य देवभूमि के नाम से जाना जाता है, जहां पर अनेकों देवालय और शक्ति के केंद्र स्थित हैं। इन्हीं केंद्रों में से एक है छोई रामनगर जिला नैनीताल स्थित विश्व प्रसिद्ध श्री हनुमान धाम। हनुमान धाम की वास्तुकला और छटा अनोखी है और एक दशक पहले से अस्तित्व में आए ये धाम लोगों की आस्था का एक बहुत बड़ा केंद्र बनता जा रहा है, जहां लोगों की आस्था इससे जुड़ी हुई है, जहां आकर लोग अपनी मनोकामना पूरी करने के लिए सर नवाते हैं। और ऐसे में धाम में स्थापित भव्य हनुमान जी की मूर्ति लोगों का मन मोह लेती है। लोग हनुमान जी के दर्शन करते हैं और मन्नत की गांठ वहां पर बांधते हैं। फलस्वरूप वीर बजरंगी हनुमान उनकी इच्छा पूरी करते हैं और उनकी मनोकामना पूरी कर देते हैं। तो नैनीताल में मंदिर प्रसिद्ध है, श्री हनुमान धाम नाम से मंदिर है, जहां पर अब जो है ये बहुत बड़ा आस्था का केंद्र लोगों के लिए बनता जा रहा है, जहां पर काफ़ी भारी संख्या में लोग जो हैं वो पहुंचते हैं, अपनी मिन्नतें मांगते हैं, अपनी प्रार्थना करते हैं और साथ ही वहां पर जो है लोगों की आस्था अब दिन पर दिन और ज़्यादा बढ़ती जा रही है और अटूट श्रद्धा और आस्था का ये केंद्र है हनुमान धाम। तस्वीरें भी आप देख सकते हैं कितना ही भव्य और खूबसूरत ये मंदिर है। धीरे धीरे अब जो है ये आस्था का बड़ा केंद्र लोगों के लिए, श्रद्धालुओं के लिए बनता जा रहा है, जहां पर मन्नतें मांगने के लिए लोग दूर दूर से वहां पर पहुंचते हैं।
हमारे आचार्य श्री हैं दिल्ली से, <clears throat> वो संघ के प्रचारक रहे हुए हैं पहले, तो उनके मन में प्रेरणा आई, वैसे व्यापारी आदमी है मगर उनके मन में एक प्रेरणा आई कि मुझे हनुमान जी का कोई ना कोई काम करना है। Uttarakhand में वो ऐसा कोई स्थान ढूंढ रहे थे जहाँ थोड़ा सा जगह मिल जाए, उसमें हम हनुमान जी को स्थापित करें।
उसी बीच जब वो कथाएं करते थे, हनुमान जी पे केवल कथाएं करते हैं, उसी बीच उनकी रामनगर में मुलाकात आस्थान ग्रुप के श्री राजीव अग्रवाल जी से हो गई। राजीव अग्रवाल जी ने कहा, भाई दुनिया में सैकड़ों मंदिर हैं, हज़ारों मंदिर हैं, यहाँ पूजा भी नहीं होती आज की तारीख में। आज एक छोटा सा मंदिर बना के आप तैयार कर देंगे, उसमें कल को पूजा भी नहीं होगी, तो वो बड़ा कष्टकारी होगा।
अगर आपको भी पर्वतारोहण और साहसिक गतिविधियों में दिलचस्पी है तो ये खबर आपको रोमांचित कर देगी। इससे आपको अब बर्फीली चोटियों के बीच जाने की जरूरत नहीं है, बल्कि आप नेहरू पर्वतारोहण संस्थान में पहाड़ी शैली में बने म्यूजियम में क्रेवास के ऊपर से चलकर इसका लुत्फ उठा सकते हैं। आप भी ऊंचे ऊंचे बर्फीली चोटियों के बीच क्रेवास को ऊपर सीढ़ी के सहारे पार करने का अनुभव यहाँ ले सकते हैं। साथ ही पर्वतारोहण सहित चारों धामों और पहाड़ी संस्कृति से भी इस म्यूजियम में 3D audio और विजुअल के साथ रूबरू हो सकते हैं। तो देखिए, बड़ी पहल उत्तरकाशी में अब बर्फीले पहाड़ों पर जो लोग जाना चाहते हैं और पर्वतारोहण जो करना चाहते हैं लोग, उनके लिए ये म्यूजियम बनाया गया है। तस्वीरें देख सकते हैं किस तरह से म्यूजियम जो है बनाया गया है, यानी कि अब आपको कहीं दूर जाने की ज़रूरत नहीं है, उत्तरकाशी में ही ये आपको म्यूजियम मिलेगा और ऐसे में आप ऊपर सीढ़ी के सहारे पार करने का अनुभव यहाँ से ले सकते हैं। साथ ही पर्वतारोहण सहित चारों धामों और पहाड़ी संस्कृति से भी इस म्यूजियम में 3D audio और विजुअल के साथ रूबरू हो सकते हैं। Uttarakhand के दुग्ध विकास विभाग में घसियारी कल्याण योजना का शुभारंभ होने जा रहा है, जिसमें तमाम महिला पशुपालकों को इस योजना का लाभ मिलेगा। साथ ही घसियारी योजना के तहत पशुपालन और दुग्ध विकास मंत्री रेखा आर्य ने कहा कि राज्य स्थापना दिवस के अवसर पर Uttarakhand में इस योजना का शुभारंभ किया जाएगा और इस योजना से महिला पशुपालकों और डेयरी सहकारी समितियों को लाभ भी मिलेगा। वहीं मंत्री रेखा आर्य ने यह भी कहा कि 80 किलो के पैकेट में पहले चारा मिलता था, जिसे पहाड़ों तक पहुंचाने में तमाम दिक्कतों का सामना करना पड़ता था और समितियों को ये दिक्कतें आती थी, लेकिन अब इस योजना के जरिए 20-20 किलो के पैकेट तैयार किए जाएंगे, जिसको कहीं भी पहुंचाने में आसानी होगी।
घसियारी कल्याण योजना की शुरुआत मैं समझती हूँ बहुत जल्द से जल्द होने जा रही है और संभावना ये है कि राज्य स्थापना दिवस के अवसर पर जो है हम लोग इसकी शुरुआत करेंगे। और मैं कहूँगी कि हमारे डेयरी सेक्टर में जो हमारी दुग्ध सहकारी समितियाँ हैं वह इस योजना से बहुत अधिक जो है लाभान्वित होने जा रहे हैं, क्योंकि इससे पहले यदि हम साइलेज के विषय में बात करते हैं, पशुओं के चारा के विषय में बात करते हैं, तो दुग्ध सहकारी समिति की जो महिलाएं हैं उनको वह चारा 80 केजी के एक पैकेज में उनको मिलता है, जिसके कारण से पहाड़ पर उसका ढुलान, उसे वहाँ ले जाना जो है वो संभव नहीं हो पाता है। इसलिए जो है अब सरकार ने एक नया प्रयास किया है कि पहाड़ पर घरों तक पहुंचाना वो संभव हो सके, उसके लिए 20 केजी का जो है एक 20 केजी का एक पैकेज जो है उसको बनाने की तैयारी चल रही है।
uttar pradesh के श्रावस्ती में पुलिस अधीक्षक अरविंद कुमार मौर्य के निर्देश अनुसार महिला बीट पुलिस अधिकारी और शक्ति मोबाइल द्वारा मिशन शक्ति अभियान भी चलाया जा रहा है। महिलाओं और लड़कियों को सुरक्षा और आत्मनिर्भरता के लिए बनाए गए कानून और नियमों को लेकर जागरूक किया गया। साथ ही साथ सेल्फ डिफेंस और helpline number women power line 1090, महिला हेल्पलाइन नंबर 181, चिकित्सकीय सहायता हेतु 108, पुलिस कंट्रोल नंबर 112, child helpline 1098 के बारे में भी जानकारी दी गई। साथ ही साथ ये भी बताया गया कि यदि किसी प्रकार की समस्या होती है तो हेल्पलाइन नंबरों पर फोन कर सहायता मिल सकती है। इसी के साथ Good Morning India में फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News World India.